ओम शान्ती वर्तमान समय हवे साइलेंस नो समय बोव नस दीखावी गयो ज़़ आना उपर मैं घणी रिसर्च करी साइलेंस ना स्टूडेंट नकार ने साइलेंस उपर मारो ध्यान बोव गयो बाबा साइलेंस उपर भनावे छे अने हूँ साइलेंस उपर कारी करूं चूँ आतो काई वाद ठीक न थी मेरे को कुछ साइलेंस के उपर करना चाहिए तब फिर सोचते सोचते बुद्धी वहाँ तक गई कि आखिर ये पढ़ाया किसने प्रसनों उठ रहा है कि अब साइलेंस में क्या करूं अच्छा मैं एक कोने में बैठ गया तो क्या साइन से बड़ा हो गया ऐसे मन में बहुत विचार उठने लगे क्योंकि मेरे को ये अनुभव था कि मैं जो कुछ भी बाबा को बताता हूँ बाबा उसमें हेल्प करते हैं और मैं सकसर सोजाता हूँ लेकिन बाबा किस प्रकार से हल्प करते हैं उसका अनुभव नहीं था इस बार ही ऐसा हुआ कि मन बुद्धी पूरी की पूरी बाबा के पास एक आग्र हो गई एक कुश्चन लेके कि साइन साइलेंस से उची कैसे तो मन और बुद्धी पूरी बाबा के पास एका ग्रू ही और बाबा से मैंने कुश्चन किया क्योंकि ये पढ़ाय तो शुबाबा ने है तो शुबाबा है का उनसे कन्फर्म कराएं तो ये भी हमें मालूम है कि वो परमधाम में है तो बुद्धी का योग पूरा कॉंसंट्रेशन बाबा के पास गया क्योंकि अब तक का जो अनुबह हो था कि बाबा हमारी आस पूरी करते हैं लेकिन कैसे करते हैं ये नहीं मालूम इस बारी जब पूरा कॉंसंट्रेशन बाबा के पास गया तो मैंने बाबा से उत्तर कानुवो किया तो जैसे उत्तर में ऐसा महसूस किया कि बाबा ने मुझे उत्तर दिया कि अच्छा बचे आप जानना चाते हो तो मुझे इतनी खुशी हुई वो उस दिन वो पहला दिन था मेरे लिए कि वा बाबा आमा को उत्तर भी देते हैं तो बहुत खुशी हुई वो तो उसका कोई अंदाज ही नहीं है तो बाबा ने कहा कि अच्छा बच्चे आपके पास जो भी व्यर्थ है उसको खतम कर दो और पांच साथ दिन में मैंने इस पर सोचते गया और पता चलते गया कि रात को जब चेकिंग करता था तो पता चलता था कि हाँ इस समय मैंने कारुबार की बात की फिर व्यर्थ भी की फिर ये चेकिंग बढ़ते बढ़ते एक सब्ता में मैंने व्यरत बोलना बंद कर दिया फिर उसी जगह बैठा बाबा से पूछा बाबा अब आब बताईगे मैंने व्यरत खतम कर दिया अब क्या करूँ साइलेंस कैसे हूँ ची बताईगे तो बाबा नी कहा कि अब जो कारोबार के बोल है न उसको भी इसारो पे ले आओ तो सुईकार तो जब कारोबार के बोल इसारो पे ले आया तो मेरे पास बोलने का कुछ रही नहीं तो कारोबार का बोल बोलेंगे या तो तो दो नहीं stop हो गया तो एकड़म silence में चला गया तो जब silence में चला गया तो बहुत अंदर हल्चल हूई अंदर जो जबर जब जब दब उठा तो वे दब उठा तो उसको में टॉल्रेट कर सका क्योंकि बाबा की आगया से किया था था न तो बाबा को हर बात बताना सुरू कर दिया कि बाबा ऐसे हो रहा है बाबा ऐसे हो रहा है तो उसके कारण पढ़ाई में पूरा ध्यान गया तो पढ़ाई समझ में आने लगी कि यह यह point इन बातों को काटती है बचे डरना नहीं यह माया अपना force करेगी तो उसका graph थोड़ा-थोड़ा बढ़ते गया और बढ़ते बढ़ते top level तक आया उसने मेरे को खुब डराया और इस पस्ट कहा कि तुम यह छोड़ दो तुमारी क्या value यहाँ पर तुम तो बहुत बड़े engineer बन सकते हो यहाँ तो छोटी-छोटी बैने तुमारे उपर order चला रही पूरा मतलब माया ने पूरा कोशिस की कि मैं इस ग्यान से चला जाऊ भाई जी से permission ले लो और चला जाऊ लेकिन एक बल एक भरुसा पकड़ के रखा और फिर पढ़ाई की शक्ति और योग की शक्ति ने धीरे धीरे वो जो माया डरा रही थी उसका ग्राफ गिरता चला गया और आंत्रिक खुशी बढ़ती गई और अब कोई भी माया आए तो उसके लिए तो तयार है वो कुछ नहीं कर सकती जैसे बाबा ने कहा वो कागज का सेर है तो अब वर्तमान समय उस इस्थिती में रहता हूँ कि कुछ भी बाहर में कुछ भी हो जाए अंतर में भी कोई ऐसा तुफान आ जाए अब मुझे हिला नहीं सकता है जिसको कहते हैं अंगद अंगद का पैर माया ने हिला नहीं सका अब इस विधी से आंतरिक गुप्त विधी से आंतरिक शक्ती से जैसे नॉर्मल रहते हैं सब पता नहीं चलता कौन क्या है कैसा है लेकिन अब समझ में आ गया कि नहीं बाबा के हर बच्चे इंटर्नली बहुत मजबूत है उन्होंने बाबा के लिए बहुत मेहनत किये तो उसका रेटर्न बाबा देते हैं और उसको उचा ले जाते हैं जिन्होंने हिमत रखिये तो इस अनुगों से अब हम सेवा कर रहे हैं ओम शान्ती